नमो घाट वाराणसी। बाबा विश्वनाथ की नगरी में गंगा नदी के तट पर एक नवीन घाट बना है, जिसे नमो घाट के रूप में जाना जाता है। जब हम मेन रोड छोड़कर नमो घाट की ओर आगे बढ़ने लगे, मार्ग में बाउंड्री वाल पर अत्यंत सुंदर सुंदर झांकियां उकेरी हुई दिखाई दी, जो अनायास ही मन को अपनी ओर आकर्षित कर रही हैं। आप देख पा रहे हैं अलग-अलग रंग रूप में अलग-अलग झांकियां यहाँ पर दिखाई जा रही हैं। इस झांकी में आप देख रहे हैं गंगा नदी में स्नान करते हुए लोग दिखाई दे रहे हैं। गंगा नदी प्रवाहित हो रही है, नाव भी चल रहे हैं। यह कोई पेंटिंग नहीं है, उकेरी हुई कलाकारी है। दीवार पर इस तरह से नक्काशीदार प्रतिमाएं, झांकियां तैयार की गई हैं। इन झांकियों को उकेरने वाले कलाकार की कलाकारी की सराहना करनी होगी। आप देख पा रहे हैं कि वासुदेव जी भगवान श्री कृष्ण को अपने माथे पर उठा करके यमुना पार करा रहे हैं। थोड़ी आगे बढ़े तो भगवान श्री कृष्ण माखन चोर के रूप में दिखाई दे रहे हैं। आगे बढ़े तो यशोदा मैया भगवान श्री कृष्ण को डांटते हुए दिखाई दे रही हैं। यहाँ पर भगवान श्री कृष्ण को दौड़ा करके पकड़ते हुए यशोदा मैया दिख रही हैं। आगे चले तो पूतना वध, इस तरह के विभिन्न प्रकार की झांकियां यहाँ पर बनी हैं। आप देख पा रहे हैं कालिया मर्दन, उसके बाद वंशी बजाते हुए गोवर्धन को अपने ऊपर धारण किए हुए, यहाँ पर विभिन्न प्रकार के अलग-अलग राक्षसों का संहार करते हुए भगवान श्री कृष्ण की अनेक लीलाएं दर्शाई गई हैं। रास लीला भी यहाँ पर आपके सामने देखने को मिलेगा। गोपियाँ छुप छुप करके भगवान को देख रही हैं। यहाँ पर रुक्मणी विवाह की झांकी दिखाई गई है। सुदामा और कृष्ण जी के मिलन की झांकी यहाँ पर आपके सामने प्रस्तुत है। विभिन्न प्रकार की झांकियाँ दिव्य अति दिव्य रूप में यहाँ पर आपको अपनी ओर आकर्षित करेंगी। झांकियों के बाद जब हम नमो घाट तक पहुँचे तो तीन बड़े-बड़े हाथ दिखाई दिए जो नमस्कार की मुद्रा में बने हुए हैं। मानो कि यहाँ पर तीन लोग आपको नमस्कार करते हुए आपके स्वागत में खड़े हैं, आपका स्वागत कर रहे हैं। नमो नमः। जी हाँ, इस घाट का नाम नमो घाट है। उसी के आधार पर यहाँ पर नमो नमः लिखा हुआ है।
और इस नमो नमः के बोर्ड के ठीक बगल में आप देखें तो तीन बड़े बड़े हाथ नमो नमः करते हुए आपका स्वागत कर रहे हैं। यहाँ पर पर्यटक जब भी आते हैं फोटोग्राफी अवश्य करते हैं। यह एक नवीनतम घाट है जो कि भारतवर्ष के यशस्वी प्रधानमंत्री माननीय नरेंद्र मोदी जी की प्रेरणा से तैयार किया गया है। वाराणसी में भारतवर्ष के ही नहीं अपितु विदेशों से भी यात्री आते हैं, दर्शनार्थी आते हैं और यहाँ की सुंदरता को अपने कैमरे में कैद करके अपने साथ ले जाते हैं। यह एक अद्भुत घाट है। बाकी घाटों पर इस तरह से भ्रमण करने योग्य स्थान बने हुए नहीं दिखाई देते, लेकिन नमो घाट में बहुत बड़ा सा कैंपस तैयार किया गया है जहां पर लोग खड़े होकर फोटोग्राफी करा सकते हैं, घूम सकते हैं, कुछ देर बैठकर विश्राम कर सकते हैं, कुछ समय यहाँ पर बिता सकते हैं। आप देख पा रहे हैं इतना बड़ा कैंपस है कि यहाँ पर एक बहुत बड़ी सी पार्टी का आयोजन भी किया जा सकता है, क्योंकि जगह पर्याप्त है। आप देख पा रहे हैं बहुत बड़ा जगह है जो कि नमो घाट के नाम से जाना जाता है। माता गंगा की पावन धारा के ठीक बगल में होने के कारण यह स्थान अत्यंत पुण्यमयी स्थान माना जाएगा, क्योंकि यहाँ पर माता गंगा का पुण्य प्रताप भी प्राप्त होता है। कुछ समय माता गंगा के निकट में बिताने का अवसर प्राप्त होता है। आप जब भी वाराणसी आएँ, नमो घाट आकर के कुछ देर तक माता गंगा के साथ अपना समय अवश्य बिताएं। यहाँ पर आपको असीम शांति की अनुभूति प्राप्त होगी। यहाँ पर आप जब भी आएंगे तो घाट भ्रमण के लिए बैटरी वाली गाड़ियाँ भी उपलब्ध हैं। इन्हें बुक करके आप घाट के सभी ओर घूम सकते हैं, भ्रमण कर सकते हैं। छोटे-छोटे बच्चों के लिए टॉय ट्रेन भी है। छोटे-छोटे बच्चे इन टॉय ट्रेन में बैठ कर के आराम से घूमते हैं, भ्रमण करते हैं। आप देख पा रहे हैं छोटे-छोटे ट्रेन बच्चों को घुमा रही हैं। यह घाट एक अद्भुत संयोग बनाता है। छोटे बच्चों से लेकर के बुजुर्ग तक इस घाट में आकर के अपने आनंद की सीमा को बढ़ा सकते हैं। बुजुर्ग व्यक्ति आएंगे तो माता गंगा के शरण में आकर के उन्हें शांति की अनुभूति प्राप्त होगी। पर्यटन के दृष्टिकोण से देखें तो नमो घाट अत्यंत उत्तम घाट है, क्योंकि यहाँ पर माता गंगा के दर्शन के साथ-साथ भ्रमण का भी अवसर प्राप्त होता है। सामने में कैंटीन है, खेल खिलौने हैं, बच्चों के मनोरंजन की सुविधाएं हैं, बुजुर्गों के लिए माता गंगा का दर्शन है। यह एक अनोखा संयोग है। आप यहाँ पर जब भी आएंगे आपके बच्चे प्रसन्न हो जाएंगे। वाराणसी में पहले चौरासी घाट हुआ करते थे, वर्तमान में पूरे 110 घाट हो चुके हैं। नमो घाट की बात करें तो यहाँ पर आप देख रहे हैं एक छोटा सा बच्चा छोटी सी गाड़ी पर बैठ करके आनंद से मस्तीपूर्वक घूम रहा है। यहाँ पर ये गाड़ियाँ आसानी से कम किराए में उपलब्ध हैं। आप अपने बच्चों को ला करके यहाँ पर इन गाड़ियों में घुमा सकते हैं। इनका किराया भी बहुत कम है। आप देख रहे हैं एक छोटा सा बच्चा गाड़ी में बैठकर आराम से बिना डरे घूम रहा है। ये छोटे-छोटे बच्चे मस्ती करने के साथ-साथ माता गंगा का आशीर्वाद भी प्राप्त करते हैं। खेलने के ही बहाने सही माता गंगा की पावन धारा के तट पर कुछ समय बिताने का अवसर प्राप्त होता है। यहाँ पर दर्शनार्थी आते हैं, पर्यटक आते हैं। यहाँ आने से दो काम एक साथ सिद्ध होता है। माता गंगा का दर्शन भी हो गया। आप माता गंगा का दर्शन लाभ प्राप्त कर पा रहे हैं। प्रेम से बोलिए माता गंगा की जय। माता गंगा जगत जननी हैं, पतित पावन हैं। सभी पापियों के पाप धो डालने की क्षमता माता गंगा में है। आप कितना भी पाप करके माता गंगा के शरण में पहुंच जाइए, माता गंगा की पावन धारा में डुबकी लगा लीजिए, आपके सारे पाप धुल जाएंगे। लेकिन ऐसा नहीं है कि माता गंगा आपके पापों को धो डालती हैं तो आप दूसरे दिन गए तो फिर से किसी की हत्या कर दी और बोले अब पाप धोने चले। ऐसे पापों को क्षमा नहीं करती हैं। गलती से हुए पाप को क्षमा करने, उन्हें धो डालने की क्षमता माता गंगा अपने अंदर रखती हैं। माता गंगा की क्षमता की बात करें तो इनमें जो क्षमता है उसका वर्णन कर पाना संभव नहीं है। कैसी भी गलती हो, कैसा भी पाप हो, माता गंगा में वह क्षमता है कि उन पापों को धो डालती हैं। लेकिन ऐसा नहीं कि आप कभी भी कोई भी पाप करें और माता गंगा में जाकर के डुबकी लगा लें, फिर बोलें कि हमारे पाप धुल गए। आप इस छोटे से नटखट बालक को देख रहे हैं, छोटी गाड़ी में भ्रमण करने के बाद गाड़ी से नीचे उतरता हुआ दिखाई दे रहा है।
यहाँ पर एक पुल है, पुल के ऊपर आप देखें तो नीचे से ट्रेन गुजर रही है, ऊपर से गाड़ियाँ गुजर रही हैं। बहुत ही बढ़िया पुल। यह पुल संभवतः अंग्रेज जमाने का बना हुआ पुल बताया गया। काफ़ी प्राचीन पुल है, लेकिन मजबूती बेमिसाल है। आप देख पा रहे हैं नीचे से ट्रेन, ऊपर से चार पहिया गाड़ी एक साथ गुजर रही है। अद्भुत संयोग, अद्भुत दृश्य यहाँ पर आपके सामने। सुरक्षा के दृष्टिकोण से यहाँ पर पुलिस प्रशासन भी तैनात है। आप देख पा रहे हैं दो पुलिस के जवान यहाँ पर सुरक्षा के दृष्टिकोण से बैठे हुए हैं। किसी भी प्रकार की कोई अनहोनी घटना घटित न होने पाए, इसका पूरा ध्यान रखा जा रहा है, जिससे कि आम जनमानस यहाँ तक आकर के निष्फिक्र होकर के, निर्भय होकर के आराम से भ्रमण कर सकें। आप जब भी वाराणसी आएँ, माता गंगा के तट पर नवनिर्मित इस नमो घाट तक अवश्य आएँ, क्योंकि यहाँ जब भी आप आएंगे आपको अद्भुत, आश्चर्यजनक, अकल्पनीय आनंद की अनुभूति होगी। यह दृश्य अत्यंत मनोरम दृश्य है। आप सभी ओर से देखें तो अनोखा अद्भुत दृश्य यहाँ पर नजर आता है। नमामि गंगे नमामि गंगे का नारा लगाते हुए माता गंगा में आप यहाँ पर स्नान भी कर सकते हैं। उसके बाद यहाँ के पर्यटक स्थल का भ्रमण कर सकते हैं। नमो घाट के एक दीवार पर हमें एक अद्भुत झांकी का दर्शन लाभ प्राप्त हुआ, जहाँ पर बाबा विश्वनाथ, उनके सवारी नंदी महाराज एवं एक महात्मा जी दिखाई दिए। बहुत ही बढ़िया कलाकारी यहाँ पर भी दिखाई दी। इन कलाकारियों को देखते देखते हम बरबस ही मंत्रमुग्ध हो गए और नमो घाट घूमते घूमते कैसे हमारा समय व्यतीत हो गया हमें ज्ञात ही नहीं हुआ। आप भी जब भी यहाँ पर आएंगे आपको भी समय का पता नहीं चलेगा। यहाँ पर एक सूचना लिखा हुआ है, गंगा नदी आपकी धरोहर है, इसे स्वच्छ रखने में आपका सहयोग वांछनीय है। आप जब भी यहाँ पर आए तो गंदगी ना फैलाएं, क्योंकि यहाँ पर देख रहे हैं इस घाट में साफ सफाई की उत्तम व्यवस्था रखी गई है। यदि आप साफ सफाई रखते हैं तो आपके लिए ही लाभदायक है भैया, साफ सफाई रखिए। और यदि आप वाराणसी का संपूर्ण दर्शन लाभ प्राप्त करना चाहते हैं तो हमारा चैनल सब्सक्राइब करके घंटी का बटन भी ऑन कर लीजिए, जिससे कि वाराणसी के समस्त आगामी वीडियो आपको समय-समय पर प्राप्त होते रहें और आप वाराणसी का संपूर्ण दर्शन लाभ प्राप्त कर सकें।